नमस्कार फ्रेंड्स, आप सभी का एक बार फिर से एजुकेशनल चैनल में स्वागत है। और आज की वीडियो में हम आपके साथ डिस्कस करने जा रहे हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर, जो कि आपके पीपल डेवलपमेंट एंड एनवायरनमेंट के पार्ट के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहेगा, जो कि आपके नेट पेपर वन का बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है। इसके अलावा टीचिंग से जुड़े हुए जितने भी आपके कोर्सेस हैं, आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम हैं, उनके लिए भी आज के वीडियो का टॉपिक जो है बहुत ही मूल्यवान रहेगा। तो आज हम आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं PARIS AGREEMENT के ऊपर, और इससे जुड़ा हुआ जितना भी महत्वपूर्ण बिंदुएं हैं उस पर डिस्कस करेंगे आपके साथ, ताकि अगर आपके एग्जाम में इससे जुड़ा हुआ क्वेश्चन बनता है तो उसका आप करेक्ट आंसर दे सकें। तो देखिए, PARIS AGREEMENT क्या है, इसके क्या उद्देश्य हैं। तो सबसे पहले आप उद्देश्य को जानिए, उसके बाद इससे जुड़ा हुआ जितना भी इंपॉर्टेंट पॉइंट बनता है उस पर हम आपको फोकस कराएंगे। तो PARIS AGREEMENT का उद्देश्य होता है कि जी एच जी यानी ग्रीन हाउस गैसेस के उत्सर्जन को एक निश्चित स्तर के आधार पे कम करना, यानी कि इस एग्रीमेंट के अंतर्गत जो भी देश, जो भी पार्टी सिग्नेचर करती है, सहमति बनाती है, वो तय करती है कि हम ग्रीन हाउस गैस से जो हो रही हैं उत्सर्जन उनके कंट्री में, उसमें कितना कमी लाएंगे। ठीक, एक टारगेट अपने आप वो तय करते हैं और उसको क्या करते हैं, अपने यहाँ लागू करते हैं इस समझौते के आधार पे। साथ ही इसका उद्देश्य होता है कि हमारे अर्थ का जो टेम्परेचर है उसको कम करना, स्थिर करके उसको और भी नीचे ला देना। ठीक, तो जो अर्थ का टेम्परेचर तेजी से बढ़ रहा है उसको कम करना इसका लक्ष्य होता है। तो अब बातें करते हैं PARIS AGREEMENT कहाँ से निकल के आता है, ये आपको बेहतर तरीके से इस एग्रीमेंट को समझने में मदद करेगा। तो आपको याद रखना है कि स्टॉकहोम सम्मेलन होता है जब आपका 1972 में, जगह होता है आपका स्टॉकहोम स्वीडन, और यहाँ पे सम्मेलन आपका होता है मानव और पर्यावरण पर, यानी संयुक्त राष्ट्र का ये वैश्विक सम्मेलन होता है मानव और पर्यावरण पर। और ये देखा जाए तो विश्व का पहला पर्यावरण के ऊपर एक बहुत बड़ा सम्मेलन होता है और दुनिया के देशों का ध्यान आकर्षित किया जाता है पर्यावरण के प्रोटेक्शन के ऊपर। ठीक, इसी के बाद 20 वर्ष गैप होता है और इसके 20वीं वर्षगांठ पे क्या होता है, एक और समिट होता है, वो होता है आपका रियो समिट या हम अर्थ समिट के नाम से जिसको जानते हैं। ईयर होता है आपका 1992।
1992 का ईयर होता है। और इसमें क्या होता है, तो रियो समिट में होता है कि हमारी 21वीं सदी कैसी हो, हमारा पर्यावरण कैसे प्रोटेक्टेड रहे, साथ ही हमारा विकास कैसे हो, ठीक है। तो यहाँ पर्यावरण और साथ ही साथ अपना विकास दोनों को बैलेंस करने की बात होती है। साथ ही अब क्या होता है, इसी में कुछ महत्वपूर्ण और भी समझौते होते हैं और उसी समझौते में आता है आपका UNFCCC, ठीक है, आपका UNFCC यानी कि United Nation Framework Convention on Climate Change आपका, और ईयर होता है आपका 1994 21 मार्च, इस दिन आपका UNFCC आपका आता है। और इसका उद्देश्य क्या होता है, UNFCC का उद्देश्य होता है कि हमारे जो अर्थ का टेम्परेचर है उसको कम करना और ग्रीन हाउस गैसेस की कटौती करना। अब ये तो यहाँ पे बातें तय होती हैं और इसी के आधार पे प्रतिवर्ष, प्रतिवर्ष इसके अंतर्गत UNFCCC के अंतर्गत जो पार्टियां, जो देश सिग्नेचर करती हैं, इस UNFCCC का वो सदस्य बन जाता है, वो पार्टी बन जाता है। और ये पार्टियां हर वर्ष अपने पर्यावरण के मुद्दे को लेके अपने गोल को तय करने के लिए अलग-अलग विश्व के शहरों में, विश्व के अलग-अलग देशों के शहरों में एकत्रित होती हैं। और इस एकत्रित हुई पार्टियों को हम COP के नाम से जानते हैं, यानी कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी के नाम से जानते हैं। और हर वर्ष यानी कि COP 1 सबसे पहले होता है, तो COP 1 जो होता है वो 1995 में होता है पहला, और जगह होता है आपका बर्लिन, यानी कि जर्मनी की राजधानी। और इसी कहें क्रम को आगे बढ़ाते हुए आपका सम्मेलन होता है COP 21, COP 21। और COP 21 कब होता है आपका? COP 21 होता है आपका 2015, 2015 में, और जगह होता है आपका पेरिस, ये आपके फ्रांस की राजधानी है। तो यहाँ पे आपका जो समझौता होता है, एग्रीमेंट होता है, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टियां यहाँ पे जो बैठती हैं, उसी को आपको यहाँ पे समझना है और इसी को हम PARIS AGREEMENT के नाम से जानते हैं। तो PARIS AGREEMENT अब देखिए आप कि कहाँ से निकल के आता है। और आपको पिछले वीडियो में हम कॉप 3 पे आपके साथ डिस्कस किए थे, यानी कि कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी 3 हुई थी आपका 1997 में, और आपका कौन सा ये नाम से जाना जाता है, ये नाम से जाना जाता है आपका क्योटो प्रोटोकॉल। तो क्योटो प्रोटोकॉल यानी कि जापान में आपका ये पार्टियां बैठती हैं और फिर यहाँ पे तय होता है कि हमें ग्रीन हाउस गैस में कटौती लानी है, लेकिन कितनी लानी है ये तय नहीं होता है। ये हो जाता है कि हमें कौन कौन से ग्रीन हाउस गैसेस हैं जो हमारे अर्थ के टेम्परेचर को बढ़ा रही हैं, उनमें कटौती करना है, लेकिन एक टारगेट, सेट टारगेट नहीं तय किया जाता है। तो उसके लिए देखा जाए तो COP21 तक का इंतजार किया जाता है और यहाँ पे तय किया जाता है कि हर कंट्री अपने लेवल पे एक टारगेट तय करेगी और उतना ग्रीन हाउस गैसेस की कटौती करेगी अपने अपने देशों में। ठीक, तो ये आपका हो गया कुछ इतिहास जो कि PARIS AGREEMENT के पीछे के थे। अब PARIS AGREEMENT की कुछ इंपॉर्टेंट डेट के ऊपर हम प्रकाश डालते हैं। सबसे पहले आपको ध्यान देना है कि आपका PARIS AGREEMENT को COP21 के नाम से भी जानते हैं और पेरिस क्लाइमेट एकॉर्ड के नाम से भी जानते हैं, यानी कि पेरिस जलवायु सहमति के भी नाम से जानते हैं। और इसका मसौदा कब तैयार हुआ था? मसौदा इसका तैयार आपका हुआ था 30 नवंबर से 12 दिसंबर 2015 के बीच, यानी इतना टाइम लगा था इसके लिए मसौदा तैयार करना। अब देखिए इस पे सिग्नेचर कब होता है, तो सिग्नेचर आपका होता है 22 अप्रैल 2016 को। 22 अप्रैल 2016 को यहाँ पे पार्टियां यानी अलग-अलग जो देश हैं वो इस समझौते पर सहमति के साथ सिग्नेचर कर देते हैं। और ये इफेक्ट में कब आता है, यानी ये देखा जाए प्रभाव में कब आता है, तो ये 4 नवंबर 2016 को प्रभाव हो जाता है, प्रभावी रूप में आ जाता है। अब देखिए इंडिया भी इसका एक सदस्य है, तो इंडिया कब साइन किया था, तो इंडिया भी 22 अप्रैल 2016 को ही सिग्नेचर कर दिया था। और साथ ही साथ रेटिफिकेशन इंडिया का कब आता है, यानी कि आधिकारिक रूप से रेटिफिकेशन का मतलब होता है हम आधिकारिक तौर पे हम पुष्टि करते हैं हम कि हम इस समझौते को मानते हैं। ठीक, तो ये आपका दो अक्टूबर 2016 को इंडिया का इस पे रेटिफिकेशन हो जाता है। और फोर्स कब होता है, जैसे कि इफेक्टिव जिस दिन होता है उसी दिन आपके यहाँ पे भी इंडिया में भी 4 नवंबर 2016 को भी फोर्स में आ जाता है, यानी कि लागू हो जाता है, चलन में आ जाता है। अब ये हो गए इंडिया की बातें, और इंडिया का गोल क्या है इस पे थोड़ा सा फोकस कर लीजिए। तो भारत 2030 यानी इंडिया जो है 2030 तक वनों और वृक्षारोपण के माध्यम से 2.5 से आपका 3 आपका billion ton CO2 carbon di जो ऑक्साइड है उसको कम करने का लक्ष्य रखता है इसके अंतर्गत। साथ ही भारत जो है घरेलू पूरे आपके जो सकल घरेलू है उत्सर्जन की तीव्रता है, ठीक है, उसको 2005 के स्तर को मानक स्तर मान के 2030 तक 30% से 35% तक कम करेगा, ये इंडिया कहता है। अब चलते हैं आगे। देखिए कहा गया है कि यह आपका PARIS AGREEMENT जलवायु परिवर्तन पर कानूनी रूप से बाध्यकारी संधि है, यानी कि एक अंतर्राष्ट्रीय संधि है। और कहा गया है कि पेरिस समझौते को पेरिस जलवायु सहमति या आपका पेरिस क्लाइमेट एकॉर्ड के रूप में भी जाना जाता है। तो देखिए एक लाइन यहाँ पर कहा गया कि यह जलवायु परिवर्तन पर कानूनी रूप से बाध्यकारी संधि है। तो देखिए कानूनी रूप से बाध्यकारी इस रूप में कहा जाए कि देखिए जो टारगेट आप तय कर देंगे, ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड या जीएससी गैस के उत्सर्जन का, कि हम इससे ज़्यादा, ठीक है, अपने यहाँ कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन या जीएससी गैस के उत्सर्जन को रोकेंगे, तो जो टारगेट आप तय कर देंगे उसके लिए आपको बाध्यकारी होना होगा, ना कि बाध्यकारी PARIS AGREEMENT के अंतर्गत आपको बाध्यकारी नहीं किया जा रहा है। बाध्यकारी स्वयं आप अपने आप को हो जाएंगे जैसे ही आप टारगेट तय करेंगे, उसके बाद ये PARIS AGREEMENT तो रहेगा, इसके सदस्य जो रहेंगे वो आपके ऊपर नजर बनाए रखेंगे, ठीक, इस आधार पर बाध्यकारी होता है। अब आगे देखिए कहा गया है इस समझौते में 180 देशों के नेताओं के बीच ग्रीन हाउस गैसें के उत्सर्जन को कम करने और दो, दो हज़ार एक सौ ईस्वी तक पूर्व औद्योगिक स्तर यानी प्री इंडस्ट्रियल लेवल से वैश्विक तापमान वृद्धि को 2 डिग्री सेल्सियस या 3.5 आपका जो फॉरेनहाइट है उससे नीचे लाने के लिए एक समझौता होता है। तो ये कहा गया है कि इस समझौते में ग्रीन हाउस गैसें गैसें को के उत्सर्जन को कम करने के लिए आपका 21वीं सदी तक पूर्व औद्योगिक स्तर से वैश्विक तापमान को 2 डिग्री सेल्सियस से 3 डिग्री आपके फ़ारेनहाइट से नीचे लाना इस समझौते में जो होता है वो निकल के बाहर आता है। अब चलते हैं आपके आगे की बातों के ऊपर। साथ ही देखिए यहाँ पे कहा जा रहा है कि इसी के साथ आगे चलकर तापमान वृद्धि को 1.5 डिग्री सेल्सियस रखने का लक्ष्य निर्धारित किया गया, जो जलवायु परिवर्तन के खतरों से निपटने में महत्वपूर्ण कदम रहेगा। तो ये आपको याद रखना है। और आपका यहाँ पे प्रमुख जो बिंदु होता है उस पे चलते हैं। तो सबसे पहला आपका प्रमुख बिंदु होता है कि ग्रीन हाउस गैसेस की कटौती, यानी कि ग्रीन हाउस गैसेस की कटौती के साथ प्रत्येक वर्ष आपका प्रत्येक सॉरी पांच वर्ष पे उत्सर्जन में कटौती की समीक्षा, समीक्षा किया जाएगा और विकसित देश जो रहेंगे, विकसित देश, देश रहेंगे वो वित्त यानी कि जलवायु वित्त के माध्यम से विकासशील देशों और अल्प विकसित जो देश हैं उनकी मदद करेंगे ताकि वो जलवायु परिवर्तन से निपटने के लिए नवीकरणीय जो, अ, ऊर्जा है, रिन्यूएबल एनर्जी, अ, एनर्जी के जो, अ, सोर्सेस हैं उसमें, अ, उसको अपना सकें और जिससे कि ग्लोबल जो वार्मिंग है उसको रोका जा सके। और आपका यह समझौते जो हैं उनके तहत स्थानीय सरकारों, साथ ही साथ व्यवसायों, साथ ही साथ आपके निवेशकों और नागरिकों को और आपके शैक्षणिक संस्थानों को भी इसमें महत्वपूर्ण माना गया है। किसमें? आपके पेरिस समझौते के अंतर्गत। क्यों? क्योंकि कहा जा रहा है कि अकेला कोई देश जो है वो इस जो देखें तो समझौते के अंतर्गत जो भी चीज़ें होती हैं उन, उन टारगेट को अचीव नहीं कर पाएगा, इसलिए सभी को मिलके इन टारगेट को अचीव करने में साथ निभाना रहेगा। ठीक, तो ये आपका कहा जा रहा है इंपॉर्टेंट जो पॉइंट है आपके PARIS AGREEMENT के अंतर्गत। अब आते हैं आगे, और एक चीज और याद रखिएगा कि इस समझौते में कार्बन उत्सर्जन की जो कटौती होगी, ठीक है, उनके प्रगति की निगरानी और रिपोर्ट के लिए अनिवार्य उपाय भी सुझाए गए हैं कि कैसे आप देखेंगे कि जो कमी की जा रही है कार्बन के उत्सर्जन की, उसमें प्रगति हो रही है कि नहीं हो रही है, और उसका रिपोर्ट भी कैसे तैयार किया जाएगा, इस पे यहाँ पे चीज़ें क्लियर की जाती हैं। अब आते हैं CO2 emission top country के ऊपर, यानी कार्बन डाई जो आपका ऑक्साइड है सबसे ज़्यादा ग्लोबल वार्मिंग का देखा जाए तो इसी का ग्लोबल वार्मिंग में इसी का हाथ रहा है। तो सबसे ज़्यादा कंट्रियां जो है वो कौन है, सबसे टॉप कंट्रियां जो सबसे ज़्यादा ग्लोबल वार्मिंग में सहयोग दे रही हैं और कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जित कर रही हैं। तो कार्बन डाई उत्सर्जन में सबसे फर्स्ट पे है आपका चाइना। तो यहाँ पे देखिए चाइना जो है 10.06 आपका गीगाटन उत्सर्जन कर रही है CO2। साथ ही सेकेंड पोजीशन पे यूएस है जो 5.41 गीगाटन कार्बन उत्सर्जन कर रही है, और साथ ही आपका जो इंडिया है तीसरे आपके रैंक पे है जो 2.65 आपका गीगाटन कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन कर रही है। और ये आपका डेटा है 2020 का। तो अगर आप वीडियो देखिएगा अगर दो साल चार साल बाद, तो ये आप डेट देख लीजिएगा कि ये 2020 के आपके डेटा के आधार पे यहाँ पे तय किया गया है और इसमें बदलाव संभव है, संभव है आपके फ्यूचर में। अब देखिए ग्रीन हाउस गैसेस कौन-कौन से हैं, इसको भी आपको याद रखना है। तो ग्रीन हाउस गैस आपके हैं कार्बन डाइऑक्साइड CO2, आपका CFC chlorofluorocarbon, methane CH4, ozone O3, water vapour आपके H2O, आपका नाइट्रो नाइट्रस ऑक्साइड, आपका N2O, साथ ही नाइट्रोजन ट्राइफ्लोराइड NF3। तो ये आपकी चीज़ें हो गई थोड़ा सा PARIS AGREEMENT के बाहर की। अब बातें करते हैं कि PARIS AGREEMENT और क्योटो प्रोटोकॉल में क्या डिफरेंस था, क्योंकि प्रीवियस वीडियो आपका क्योटो प्रोटोकॉल में था, पे बना हुआ था, तो इसमें आपको देखिए थोड़ा सा चेंजेस मिलेगा। तो पेरिस समझौता और आपका क्योटो प्रोटोकॉल, ये दोनों समझौते जो हैं ये जलवायु परिवर्तन यानी क्लाइमेट चेंज से निपटने के लिए तैयार किए गए। पर जहां क्योटो प्रोटोकॉल में विकसित देशों के लिए कानूनी बाध्यकारी लक्ष्य निर्धारित किए गए थे, यानी जो डेवलपिंग कंट्री हैं उनके लिए बाध्यकारी लक्ष्य निर्धारित किए गए थे, और यहाँ पे जो है विकसित आपके किसमें, PARIS AGREEMENT में आपके विकसित, विकासशील और अल्प विकसित देशों के लिए बाध्यकारी लक्ष्य यहाँ पे नहीं है। यहाँ अपने स्वेच्छा से क्या करना है, लक्ष्य निर्धारित करना है, और यह कोई कहा जाए इसमें कोई दंडात्मक कार्रवाई इसमें नहीं है, किसमें, आपके PARIS AGREEMENT में। लेकिन अगर देखेंगे तो आपका क्योटो प्रोटोकॉल में कार्बन टैक्स के ऊपर बातें की गई हैं, या जीएचजी जो उत्सर्जन हो रहे हैं उसमें एक टैक्स की बात की गई थी, तो ये थोड़ा सा डिफरेंस होता है इसमें आपके PARIS AGREEMENT और आपके क्योटो प्रोटोकॉल में। ठीक, तो इससे जुड़ा हुआ कोई भी आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट अगर जानना है जरूर कमेंट करिएगा। और वीडियो का टाइम बहुत लंबा हो रहा है तो वीडियो यहीं पे ख़त्म करते हैं, और जब तक कि नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट नहीं लाते हैं तब तक के लिए thanks for watching educational channel, और आपका दिन बहुत बहुत शुभ हो।